revisioneverything में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, इसके पहले की वीडियो में हमने आकाशगंगा, अपनी मंदाकिनी और सुपर क्लस्टर के बारे में पढ़ा हुआ था। तो जहाँ पे हमने हमारे सुपर क्लस्टर में देखा हुआ था कि तीन आकाशगंगाएं थी। कौन कौन सी? हमारी Mandakini, N G C M thirty three और देवयानी, ये तीनों हमारे सुपर क्लस्टर में आती थी। आज हम देखेंगे तारामंडल। तो चलिए शुरू करते हैं। तारामंडल किसे कहते हैं? सूर्य से दूरी पर स्थित तारों के समूह के कारण बनने वाली विशेष आकृति को तारामंडल कहते हैं। इसकी संख्या अट्ठासी है। देखिए, सूर्य से दूर पर स्थित कुछ तारे होते हैं और उनका जो समूह होता है वो कोई ना कोई विशेष तरीके की आकृति बनाता है जिसे तारामंडल कहते हैं। और हमारे सौर मंडल में कुल तारामंडल की संख्या, मतलब जो हमारे सौर मंडल से देखी जाती है, वो कुल तारामंडल की संख्या अट्ठासी है। वैसे तो नवासी तारामंडल है, लेकिन एक को मान्यता प्राप्त नहीं है, इसीलिए टोटल अट्ठासी तारामंडल कहे जाते हैं। सेंट्रो तथा हाइड्रा सबसे प्रमुख तारामंडल हैं। हाइड्रा सबसे बड़ा तारामंडल है। अब अगर हम तारामंडल को उदाहरण से समझेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, है ना। देखिए, इसी का एक उदाहरण है हंटर। हंटर तारामंडल, जिसे ओरियन कहते हैं या फिर काल पुरुष तारामंडल कहते हैं। देखिए, यह शिकारी की तरह दिखता है, इसे मृग भी कहते हैं। इसके बीच में तारों की संख्या अधिक होती है। इसके दक्षिण पश्चिम में साइरस तारा है। तो देखिए, तारामंडल का एक बेहतरीन उदाहरण है हंटर तारामंडल। ये हालांकि ये हंटर की तरह दिखता है, ऐसा लोगों को दिखता है। अब देख लीजिए, इसकी आकृति ऐसे है, लोगों को लगता है कि ये कोई आदमी है और ये उसका हाथ है। तो मतलब कुल मिला के एक इमेजिन ही किया जाता है, कोई कंफर्म नहीं। जैसे चांद को देखिए, किसी को उसमें तार कुछ और दिखता है, किसी को उसमें आदमी की शक्ल दिखती है, किसी को नाव दिखता है, किसी को कुत्ता दिखता है। वो केवल देखने के ऊपर है। उसी तरीके से जो तारा होते हैं वो कोई ना कोई आकृति बनाते हैं, ये केवल इमेजिन कर लिया जाता है कि हाँ ये ऐसे ही दिख रहा है। उसी तरीके से ये हंटर तारामंडल है। इसको केवल लोगों को लगा है कि ये शिकारी की तरह दिखता है, इसीलिए इसका हंटर तारामंडल नाम ही रख दिया गया है। उसके अलावा ओरियन, काल पुरुष या मृग तारामंडल भी इसे ही बोलते हैं। और ये कुल सात तारों का समूह है, सात से आठ तारों का समूह है, ठीक है। क्योंकि देखिए, ये जो बीच के तारे हैं ये इसका हिस्सा नहीं है, बल्कि ये सात तारों का ही एक समूह है। और ये वाला जो तारा है यही है साइरस। इसको याद रखिएगा कि जो हंटर तारा है इसके दक्षिण और पश्चिम के बीच में साइरस तारा तारा है, जो कि सबसे चमकीला है, ठीक है। तो ये है तारामंडल। अब आगे देखते हैं हम साइरस तारा।
देखिए, जो साइरस तारा है इसको डॉग स्टार भी कहा जाता है। यह सबसे चमकीला तारा है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा चमकीला तारा कौन सा है तो वो साइरस तारा है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। और साइरस तारा का एक अन्य नाम डॉग स्टार भी है। फिर अगला है ध्रुव तारा, जिसे पोलर स्टार भी कहते हैं। यह सदैव उत्तर दिशा में दिखता है क्योंकि ये तारा पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव पर होता है, ठीक है। तो देखिए, अगर हम मैप देखें तो पृथ्वी के जो उत्तरी ध्रुव है उसी साइड में ध्रुव तारा दिखता है, इसीलिए उसको पोलर स्टार बोलते हैं, क्योंकि जो ध्रुव है उसको पोल बोला जाता है, है ना। तो जो ध्रुव तारा है उसको पोलर स्टार बोला जाता है। ये हमेशा उत्तर दिशा की ही ओर रहता है, इसीलिए इसको दिशा सूचक तारा कहते हैं। यानी अगर आपको ये मिल गया तो आप समझ जाएंगे कि उस दिशा में उत्तर है, और अगर आपको एक दिशा के बारे में पता चल गया तो आप चारों दिशाओं के बारे में समझ सकते हैं कि कौन सा दिशा किस साइड में है, ठीक है। फिर है वृहद सप्तऋषि, जिसको उर्सा मेजर बोलते हैं। यह सात तारों का एक समूह है। इसके ऊपरी तारे के ठीक सामने ध्रुव तारा अवस्थित रहता है। तो जो ध्रुव तारा है वो वृहद सप्तऋषि के हिसाब से ढूंढा जा सकता है, ठीक है। फिर दूसरा है लघु सप्तऋषि, जिसे उर्सा माइनर बोलते हैं। यह भी सात तारों का एक समूह है, किंतु यह सप्तऋषि के उल्टे आकार का होता है। इसके सहयोग से भी ध्रुव तारा को ढूंढा जा सकता है। देखिए, पहले एक सप्तऋषि मिला हुआ था, लेकिन जब दूसरा सप्तऋषि मिला तो ये हुआ कि अब क्या किया जाए। तो उनका जब साइज देखा गया तो एक थोड़ा बड़ा दिख रहा था, दूसरा थोड़ा छोटा दिख रहा था, इसीलिए एक का नाम वृहद सप्तऋषि रख दिया गया और दूसरे का नाम लघु सप्तऋषि रख दिया गया। इन दोनों की सहायता से ही ध्रुव तारे को खोजा जा सकता है। फिर अब आगे है नक्षत्र। नक्षत्र किसे कहते हैं? सूर्य के समीप तारों के समूह को नक्षत्र कहते हैं। इसकी संख्या सत्ताईस है। एक महीने में सूर्य दो दशमलव दो पाँच नक्षत्र को पार करता है। तो देखिए, जो सूर्य से दूर तारामंडल थे, मतलब जो सूर्य से दूर तारों का समूह था उसको तारामंडल बोला जाता था, लेकिन जो सूर्य के समीप तारों का समूह है उसको नक्षत्र बोला जाता है। कुछ कुल नक्षत्रों की संख्या सत्ताईस होती है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये नक्षत्र और तारामंडल समझ में आ गए होंगे। इनमें इम्पॉर्टेंट क्या है? अ, कुल तारामंडल की संख्या अट्ठासी, कुल नक्षत्र की संख्या सत्ताईस, सबसे चमकीला तारा साइरस तारा, और जो ध्रुव तारा है उसको पोलर स्टार बोलते हैं, और यह दिशा सूचक भी होता है, ठीक है। तो इसमें यही कुछ मेन पॉइंट थे। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.